हेलो दोस्तों, आज हम KEC इंटरनेशनल लिमिटेड के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट देखेंगे। फ्रेंड, जो भी ये वैल्यू दे रखी है ना, वो रुपीज़ इन करोड़ है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, तो आप ध्यान रखिएगा जो भी हम वैल्यू बोलेंगे वो रुपीज़ इन करोड़ होगी। तो चलिए अभी सबसे पहले इनकम देखते हैं हम। तो फ्रेंड, रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन कितना है इस क्वार्टर का? जे है दिसंबर थर्टी फर्स्ट करंट क्वार्टर के, जे पिछले क्वार्टर के और पिछले जे पिछले साल के सेम क्वार्टर के, यानी कि थर्ड क्वार्टर के 2019 के। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए सबसे पहले रिवेन्यू देखते हैं। रिवेन्यू कितना है फ्रॉम ऑपरेशन? बत्तीस सौ निन्यानवे करोड़ रुपए। अदर इनकम कितनी है? तीन रुपये इक्यानवे करोड़। और इस क्वार्टर की टोटल इनकम है बत्तीस सौ तिरानवे पॉइंट चौदह करोड़। पिछले क्वार्टर की थी बत्तीस सौ चौंसठ पॉइंट चौंतालीस करोड़ और पिछले साल सेम क्वार्टर की थी तीन हज़ार पचहत्तर पॉइंट सोलह करोड़। तो फ्रेंड, यदि हम इनकम वाइज देखें तो इस क्वार्टर की इनकम पिछले क्वार्टर से थोड़ी सी ज़्यादा है, पिछले साल के सेम क्वार्टर से अच्छी खासी ज़्यादा है, अराउंड सेवन टू एट परसेंट। तो चलिए फ्रेंड, अभी हम खर्चे देखते हैं। टोटल खर्चे कितने हैं इस क्वार्टर के? इस क्वार्टर के टोटल खर्चे तीन हज़ार चौरानवे करोड़ रुपये, पिछले क्वार्टर के थे तीन हज़ार उनहत्तर करोड़ और पिछले साल सेम क्वार्टर के थे अट्ठाईस सौ बहत्तर करोड़। तो फ्रेंड, ये तो खर्चे हो गए। अभी प्रॉफिट बिफोर टैक्स है वन नाइन्टी एट करोड़, पिछले क्वार्टर में था वन नाइन्टी फाइव करोड़ और पिछले साल सेम क्वार्टर में था दो सौ दो करोड़। तो देखिए फ्रेंड, इस साल जो देखिए पिछले साल सेम क्वार्टर में इनकम तो कम थी पर उनके खर्चे भी थोड़े से ज़्यादा ही कम थे इस क्वार्टर के मुकाबले, तभी तो हमारी इनकम, हमारा जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स आया है वो पिछले साल के क्वार्टर का ज़्यादा आया है इस साल के मुकाबले, तो इनका प्रॉफिट मार्जिन थोड़ा सा कम हो गया है। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए अभी हम देखते हैं after tax profit for the period कितना है, एक सौ पैंतालीस करोड़ इस साल इस क्वार्टर में, पिछले क्वार्टर में था एक सौ बयालीस करोड़ और पिछले साल सेम क्वार्टर में था एक सौ चौंतालीस करोड़। तो फ्रेंड ऑलमोस्ट सेम है पिछले साल के मुकाबले, क्योंकि पिछले साल थोड़ा सा टैक्स ज़्यादा लग गया था, इस साल थोड़ा सा टैक्स कम लगा है, इसकी वजह से वो profit for the period same आ गया है। अभी हम ईपीएस देख लेते हैं, जिससे हमें पता लग जाएगा कि हमारे इस कंपनी के रिजल्ट कितने अच्छे हैं कितने बुरे हैं। चलिए ईपीएस पे चलते हैं। देखिए जो इस क्वार्टर का ईपीएस अर्निंग पर शेयर वो है पाँच रुपये चौंसठ पैसे, पिछले क्वार्टर का था पाँच रुपये पचपन पैसे, पिछले साल के क्वार्टर का था पाँच रुपये चौंसठ पैसे। तो फ्रेंड पिछले साल और इस क्वार्टर के का ईपीएस बिल्कुल सेम है और पिछले क्वार्टर का पाँच रुपये पचपन पैसे है, तो थोड़ा सा ही डिफरेंस है फ्रेंड। तो तो ईपीएस ऑलमोस्ट फ्लैट है फ्रेंड, तो रिजल्ट हम कह सकते हैं फ्लैट है, कोई खास चेंज नहीं है पिछले क्वार्टर से लगा ले चाहे पिछले साल के क्वार्टर से लगा ले। तो अभी हम देख लेते हैं कंपनी का स्क्रीनर डॉट इन साइट पे एनालाइज करते हैं कि हमें इस शेयर में निवेश करना चाहिए या नहीं। तो चलिए स्क्रीनर डॉट इन साइट पे चलते हैं।
फ्रेंड, हम स्क्रीनर डॉट इन पे आ गए हैं। तो देखिए, सबसे पहले मार्केट कैप देखते हैं कंपनी का, वो कितना है, बानवे सौ करोड़ रुपये। तो एक ये स्मॉल कैप कंपनी है। करंट प्राइस तीन सौ अठवंजा रुपये, फिफ्टी टू वीक हाई है तीन सौ छियासी, फिफ्टी टू वीक लो है एक सौ चौवन। स्टॉक का पी है सोलह पॉइंट सात, बुक वैल्यू है एक सौ अठारह रुपये, डिविडेंड यील्ड है zero point nine five percent, R O C है twenty four point nine percent, R O E twenty one point six percent, face value है दो रुपये। और फ्रेंड लॉन्ग टर्म का चार्ट देख लेते हैं हम, जिससे हमें पता लग जाएगा कि हमें इस शेयर में निवेश करना चाहिए या नहीं। फ्रेंड यदि हम लॉन्ग टर्म का चार्ट देखें तो मोस्टली अपवर्ड ये देखिए, ये थोड़ा सा बस यहाँ पे प्रॉब्लम ज़रूर है लग रही है। देखिए इन्होंने लगाया था अराउंड 400 प्लस का ऑल टाइम हाई है मार्च 2018 में, और अभी कितने पे चल रहा है, तीन सौ उनसठ पे के अराउंड चल रहा है, 350 के अराउंड चल रहा है। तो फ्रेंड यदि हम लॉन्ग टाइम चार्ट से देखें तो अभी तक ये अपने ऑल टाइम हाई को अचीव नहीं कर पाया है मार्च 2018 के बाद। देखिए मार्केट हमारी कितनी हाई लेवल पे चली गई है, पर इस शेयर ने अपना ऑल टाइम हाई नहीं अचीव किया है दो सालों में। तो फ्रेंड रिजल्ट देख के ऐसा लग, सॉरी चार्ट देख के ऐसा लग रहा है कि इसका चार्ट एवरेज है। वैसे पिछली बार तो ठीक था, देखिए फ्रेंड एक बार जहाँ पे भी आई थी अच्छा खासा ड्रॉप, फिर इसने अच्छी खासी देखिए रिकवरी की थी और जहाँ पे ऑल टाइम हाई बनाया। तो इसका लॉन्ग टाइम चार्ट देख सकते हम कह सकते हैं कि एवरेज है शेयर अभी तक तो, कि हमारी जो इन्वेस्ट करेंगे उसमें थोड़ा बहुत रिस्क तो है। वैसे शेयर मार्केट में रिस्क तो रहता है, इसमें थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है हमें KEC में। तो चलिए अभी फ्रेंड दूसरी चीज़ें देखते हैं। अच्छी बात है इस कंपनी के बारे में, कंपनी है delivered good profit growth of 56.44 CAGR over last five years. Friend कितनी अच्छा लिखा उन्होंने, कितनी देखिए कंपनी पाँच सालों से अपना प्रॉफिट छप्पन पॉइंट चौतालीस परसेंट से बढ़ रहा है। कंपनी का प्रॉफिट छप्पन पॉइंट चौतालीस परसेंट के सी ए जी आर से पाँच सालों से बढ़ रहा है, बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा है फ्रेंड प्रॉफिट। तो बुरी बात है क्या है, पुअर सेल ग्रोथ है सेवन पॉइंट वन सिक्स की पिछले पाँच सालों से, और higher debitor of one sixty five point five one days. तो चलिए फ्रेंड अभी हम अर्निंग पर शेयर पे चलते हैं। कंपनी का पिछले कुछ सालों का अर्निंग पर शेयर देख लेते हैं कितना है। देखिए फ्रेंड 2009 में था ईपीएस चार पे तिहत्तर पैसे, 2010 में था सेवन पॉइंट सिक्स नाइन। ये फ्रेंड पूरे साल का है ईपीएस, एक क्वार्टर का नहीं है। जो हमने पिछले रिजल्ट डिस्कस किए वो पूरे एक क्वार्टर के थे, ये पूरे साल के है। चार क्वार्टर को मिला के एक साल का बनता है। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए मार्च 2011 में था आठ रुपये, मार्च 2012 में था आठ रुपये चौदह पैसे, मार्च 2013 में था दो रुपये तिरवंजा पैसे, मार्च 2014 में था दो रुपये साठ पैसे, मार्च 2015 में था छः रुपये छब्बीस पैसे, मार्च 2016 में था पाँच रुपये पचहत्तर पैसे, मार्च 2017 में था ग्यारह रुपये छियासी पैसे, मार्च 2018 में सतारह रुपये इक्यानवे पैसे, 2019 में उन्नीस रुपये अट्ठाईस पैसे, मार्च 2020 में बाईस रुपये और अभी इस साल का लग रहा है इक्कीस रुपये तैंतालीस पैसे। तो फ्रेंड देखिए, वैसे स्टार्टिंग वाले ईयर्स में देखें तो प्रॉफिट ईपीएस धीरे धीरे बढ़ रहा है। देखिए जहाँ पे तो कम ही हो गया है, आठ रुपये से दो रुपये तिरवंजा पैसे में भी कुछ प्रॉब्लम आ गई होगी इन दो तीन सालों में, फिर आगे फिर बढ़ने लगा। जी देखिए इसके बाद दो हज़ार सतारह के बाद फिर अच्छा खासा ग्रोथ हो रही है। तो फ्रेंड ईपीएस देखने से कंपनी एवरेज लग रही है, तो आप इसमें निवेश कर सकते हैं मेरे को लग रहा है, क्योंकि फ्रेंड अभी इसने काफ़ी सेगमेंट में काम कर रही है KEC, जैसे केबल सेगमेंट में भी ये काफ़ी ज़्यादा काम कर रही है और दूसरे सेगमेंट सेगमेंट प्रोजेक्ट्स में भी काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ है इसकी। तो मेरे को ठीक लग रही है कंपनी। तो चलिए अभी फ्रेंड हम मनी कंट्रोल साइट पे चलते हैं और वहाँ पे देखते हैं इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न और डेप्ट टू इक्विटी रेशो कितनी है। फ्रेंड हम मनी कंट्रोल साइट पे आ गए हैं। देखिए प्रमोटर के पास कितने शेयर हैं, fifty one point six six percent. तो अच्छी खासी फ्रेंड, और प्रमोटर ने थोड़े थोड़े बढ़ा भी लिए हैं शेयर, उनको अपनी कंपनी में अच्छी ग्रोथ दिख रही होगी तभी उन्होंने बढ़ाए हैं। प्लेज कोई भी नहीं है, सब बहुत अच्छी बात है। एफ आई ए के पास कितने एट पॉइंट सेवन परसेंट, उन्होंने भी काफ़ी बढ़ा लिए हैं। डी आई ने थोड़ी सी कम कर ली है, thirty point nine two percent रह गए हैं। अदर के पास हैं eight point seven two percent. ठीक है फ्रेंड, तो कंपनी के ठीक लग रहा है फ्रेंड शेयर होल्डिंग पैटर्न भी। तो अभी डेप्ट टू इक्विटी रेशियो देखते हैं कि कंपनी के ऊपर कितना का डेप्ट है। ये आइडली तो जीरो होनी चाहिए, पर यदि जीरो भी नहीं है तो एक से तो कम ही होनी चाहिए। जो जीरो पॉइंट फाइव से कम है तो और भी अच्छा है। तो देखिए फ्रेंड डेप्ट टू इक्विटी रेशियो है जीरो पॉइंट सेवन फोर, तो कंपनी के ऊपर थोड़ा वो डेप्ट भी है, तो डेप्ट फ्री नहीं है, पर ठीक है फ्रेंड कोई ज़्यादा डेप्ट भी नहीं है हम कह सकते हैं। तो फ्रेंड मेरे को निवेश करने के लिए ठीक लग रही है, एवरेज लग रही है, ऐसा भी नहीं कि बहुत अच्छी कंपनी है क्योंकि इसके ऊपर कर्जा भी है और लॉन्ग टर्म अपने ऑल टाइम हाई को भी इसने तीन सालों से अचीव नहीं किया, उसकी वजह से मेरे को थोड़ी सी एवरेज लग रही है। वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर यदि आपने निवेश करना है तो आप खुद अच्छी तरह से सोच समझ कर रिसर्च करके करने के बाद ही कीजिएगा। फ्रेंड देखिए यदि हम लॉन्ग टर्म चार्ट में ही थोड़ी सी प्रॉब्लम लग, लगी, बाकी तो किसी चीज़ में मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं लगी। ठीक है फ्रेंड, thanks.